Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एमबीबीएस कोर्स तो 19 एम्स में करवाया जाता है, मगर जो बाकी यूजी कोर्सेज हैं जैसे BSc nursing, BSc nursing post basic, paramedical courses, ये ओल्ड सेवन एम्स में ही करवाए जाते हैं। एमबीबीएस में एडमिशन नीट स्कोर पर होता है, मगर बाकी यूजी कोर्सेज के लिए एम्स अपना अलग से एग्जाम कंडक्ट करवाता है। इन कोर्सेज में एडमिशन के लिए, एग्जाम के लिए अभी basic registration स्टार्ट हैं। अगर आप भी ये एग्जाम देना चाहते हैं तो basic registration कर दें। इसका प्रोसेस मैंने कल के वीडियो में बता दिया है। अगर आपने 19-20 में registration कर दिया है तो आपको दोबारा से basic registration करने की आवश्यकता नहीं है, आपको डायरेक्ट फाइनल registration करना है। इस Video में मैं आपको इन कोर्सेज के बारे में बताऊंगा, कौन-कौन से एम्स में कौन-कौन सा कोर्सेज करवाए जाते हैं, उसके लिए qualification क्या होनी चाहिए, age लिमिटेड क्या, age लिमिट क्या होनी चाहिए, Seat matrix क्या है, इनका एग्जाम पैटर्न कैसे होगा, tution fees क्या होगी, इस विषय पर इस Video में हम चर्चा करेंगे। तो आइए लेते हैं इसके बारे में जानकारी। तो दोस्तों, इन कोर्सेज में एग्जाम के लिए 21 का प्रोस्पेक्ट तो फाइनल registration के टाइम पर मई में जारी किया जाएगा। मैं आपको 2020 के प्रोस्पेक्ट से ये सारी जानकारी दे देता हूं, क्योंकि 21 का प्रोस्पेक्ट भी 20 के सेम ही रहने वाला है। इसको आप इसकी वेबसाइट जो aiims exams dot A C dot in है उससे आप डाउनलोड कर सकते हैं। इससे डाउनलोड करने के लिए आप प्रोस्पेक्ट्स पर क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड हो जाता है। अब हम इसमें देखते हैं कि कौन से एम्स में कौन सा कोर्स करवाया जाता है। तो ये जो टोटल आप सेवन कोर्स देख रहे हैं ये एम्स दिल्ली में करवाए जाते हैं। इसके बाद में ये चार कोर्स एम्स भुवनेश्वर में करवाए जाते हैं। इसके अलावा जो बाकी थर्टीन कोर्स हैं ये जो आप देख रहे हैं ये एम्स ऋषिकेश में करवाए जाते हैं। तो इस प्रकार से इन तीन जो एम्स हैं इनमें इस प्रकार के कोर्स करवाए जाते हैं। इनमें पैरामेडिकल कोर्स भी शामिल हैं। इसके अलावा जो बीएससी ऑनर्स नर्सिंग कोर्स है वो टोटल सेवन एम्स में करवाया जाता है, जो पुराने एम्स हैं। अब इसकी हम registration fees की बात करें जो आपको फाइनल registration के टाइम में पे करना होगा कोड जनरेट करने के बाद में, वो जनरल ओबीसी कैटेगरी के लिए फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज पे करना होगा। इसके बाद में जो एससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं उनको वन थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज यहाँ पे करना होगा registration के लिए।
कोर्सेज के बारे में मैंने बता दिया है कौन कौन से एम्स में कौन कौन से कोर्सेज करवाए जाते हैं, बाकी आप यहाँ भी देख सकते हैं। इसके बाद में हम बात करें सीट मैट्रिक्स की, तो ये दिल्ली में पांच प्रकार के कोर्स करवाए जाते हैं। इनकी एक कैटेगरी वाइज सीट आप यहाँ देख रहे हैं। इसमें कौन कौन से कोर्स के लिए कितनी कितनी सीटें हैं। इसके बाद में ये चार कोर्स भुवनेश्वर में करवाए जाते हैं, इनके लिए ये सीटें हैं। इसमें ये पैरामेडिकल कोर्सेज हैं। इसके बाद में हम बात करें ऋषिकेश की, तो ऋषिकेश में तेरह प्रकार के जो पैरामेडिकल कोर्सेज करवाए जाते हैं वो उनकी सीट मैट्रिक्स इस प्रकार से है, यानी कि टोटल इसमें 69 सीट्स हैं एम्स ऋषिकेश में। इसके बाद में हम बात करें बीएससी ऑनर्स नर्सिंग की, तो ये सिर्फ इसमें फीमेल कैंडिडेट ही एलिजिबल हैं, यानी कि मेल कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते एम्स बीएससी ऑनर्स नर्सिंग के लिए। इसमें जो टोटल सीटें हैं वो 571 सीट्स हैं और इसमें एम्स वाइज टोटल सेवन एम्स में कैटेगरी वाइज ये सीट आप देख सकते हैं। यहाँ पर कौन सी कैटेगरी में कितनी सीटें कौन से एम्स में हैं, तो इस प्रकार से ये टोटल सेवन एम्स में बीएससी ऑनर्स नर्सिंग की सीटें हैं। अभी पोस्ट बेसिक की बात करें तो पोस्ट बेसिक कोर्स सिर्फ एम्स दिल्ली में ही चलाया जाता है। इसमें टोटल 50 सीट्स हैं, जिसमें आउटसाइडर कैंडिडेट के लिए 30 सीट्स हैं, जिन पर कोई भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है जिसने जीएनएम कर रखा है। इसके अलावा जो डिपार्टमेंट के कैंडिडेट हैं एम्स के लिए, उनके लिए 20 सीट्स हैं। ये कैटेगरी वाइज सीट इसमें डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, ये आप इसमें देख सकते हैं। अब इसमें हम कोर्स का ड्यूरेशन देखें तो एम्स दिल्ली में करवाए जाने वाले कोर्स का कितना कितना ड्यूरेशन है ये आप यहाँ देख रहे हैं। इसके बाद में एम्स भुवनेश्वर में और एम्स ऋषिकेश का ड्यूरेशन आप देख सकते हैं। कौन से पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए कितना टाइम, इसमें कितना ड्यूरेशन होता है कोर्स के लिए। बीएससी ऑनर्स नर्सिंग जो सेवन एम्स में है उसके लिए ये चार साल का कोर्स है। अब हम इनके एडमिशन रिक्वायरमेंट की बात करें कि क्या इसमें एज लिमिट होना चाहिए और क्या इसमें एजुकेशनल Qualification होना चाहिए, तो एज लिमिट इसमें मिनिमम एज 17 इयर्स 31 दिसंबर 21 को कंप्लीट हो जाना चाहिए। मैक्सिमम एज इसमें नहीं है लागू। इसके बाद में हम इसकी Qualification की बात करें तो बीएससी ऑनर्स नर्सिंग के लिए 55% जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी और 50% एससी एसटी कैटेगरी के लिए एग्रीगेट मार्क्स होना चाहिए इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में। इसके बाद में हम बात करते हैं बैचलर ऑफ ऑप्टोमेट्री और BSc honours medical technology in रेडियोग्राफी कोर्सेज की हम बात करें इन दो कोर्सेज के लिए तो इसके अंदर मैथमेटिक्स और बायोलॉजी दोनों सब्जेक्ट के कैंडिडेट इसमें एलिजिबल हैं। इसके अलावा जो BSc dental operating room assistant और बीएससी इन डेंटल हाइजीन और BSc in operation theatre technology, इनमें बायोलॉजी कंपलसरी है और इसमें 50 percent general OBC EWS category के लिए और 45 परसेंट एससी एसटी कैटेगरी के लिए एग्रीगेट मार्क्स होना चाहिए इसमें। अब जो एम्स भुवनेश्वर में कोर्स करवाए जाते हैं उन कोर्सेज के लिए 50 परसेंट जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए होना चाहिए, 45 परसेंट एससी एसटी कैटेगरी के लिए एग्रीगेट होना चाहिए इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री, जिसमें बायोलॉजी और मैथमेटिक्स भी हो सकता है। इसके बाद में जो एम्स ऋषिकेश के जो कोर्सेज हैं उनके लिए, ऋषिकेश के लिए कोर्सेज के लिए 50 परसेंट जनरल कैटेगरी के लिए ओबीसी ईडब्ल्यूएस और जनरल के लिए 45 परसेंट एस सी एस टी कैटेगरी के लिए एग्रीगेट मार्क्स होना चाहिए, इंग्लिश, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में होना चाहिए। इसमें जो बैचलर ऑफ ऑप्टोमेट्री है इसमें 50 परसेंट जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस और 45 परसेंट एस सी एस टी कैटेगरी में एग्रीगेट मार्क्स होना चाहिए, इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री, इसके अलावा बायोलॉजी और मैथमेटिक्स भी हो सकता है। तो ये कंडीशन इसमें दी गई है एजुकेशनल Qualification के लिए। जो बीएससी ऑनर्स कोर्स है उसके लिए सिर्फ फीमेल कैंडिडेट ही इसमें एलिजिबल हैं। इसके बाद में हम बात करें बीएससी नर्सिंग पोस्ट बेसिक की, तो इसमें टेन प्लस टू पास होना चाहिए। इसके बाद में डिप्लोमा होना चाहिए जीएनएम में और वो स्टेट से रजिस्टर्ड होना चाहिए, स्टेट नर्सिंग काउंसिल से रजिस्टर्ड होना चाहिए। अब इसमें हम एग्जाम सेंटर की बात करें तो बीएससी ऑनर्स नर्सिंग के लिए गुवाहाटी, पटना, रायपुर, चंडीगढ़, दिल्ली, इसके बाद में है बेंगलोर, त्रिवेंद्रपुरम और मुंबई, भोपाल, भुवनेश्वर, जोधपुर, चेन्नई, देहरादून और कोलकाता, ये एग्जाम सेंटर हैं बीएससी ऑनर्स नर्सिंग के लिए। इसके बाद में हम बात करते हैं इसके एग्जाम पैटर्न की। जो बीएससी ऑनर्स नर्सिंग का एग्जाम पैटर्न है, फिजिक्स 30 मार्क्स की आएगी, इसमें केमिस्ट्री 30 मार्क्स, बायोलॉजी 30 मार्क्स और जनरल नॉलेज 10 मार्क्स, यानी टोटल 100 मार्क्स का ये पेपर होगा इसमें। इसके बाद में जो पेपर होगा ये टू आवर्स ड्यूरेशन का होगा। इसमें ये चारों सब्जेक्ट होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे इसमें। इसके अलावा जो बाकी यूजी कोर्सेज हैं, पैरामेडिकल कोर्सेज हैं, उनके लिए जो पेपर होना है वो वन एंड हाफ आवर्स का पेपर होगा। इसमें सारे ऑब्जेक्टिव टाइप, मल्टीपल टाइप इसमें क्वेश्चन होंगे इसमें टोटल थर्टी क्वेश्चन होंगे ई सब्जेक्ट से, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और मैथमेटिक्स से। इसमें बायोलॉजी और मैथमेटिक्स के दोनों पार्ट आप इसमें अटेम्प्ट कर सकते हैं। अगर आप बायोलॉजी से हैं तो बायोलॉजी का पार्ट अटेम्प्ट कीजिए, मैथ से हैं तो मैथ का कीजिए। इसके बाद में जो पोस्ट बेसिक है उसमें टू स्टेज में एग्जाम होता है। फर्स्ट स्टेज में रिटर्न होता है, सेकंड स्टेज में पर्सनल असिस्टेंट इंटरव्यू होता है, उसके मार्क्स पर ही मेरिट तैयार की जाती है। अभी इसमें स्कीम ऑफ मार्किंग के बारे में देखें तो सभी करेक्ट आंसर वन मार्क्स के होंगे। अगर रॉन्ग आंसर आपका है तो इसमें एक मार्क्स कट, सॉरी तीन रॉन्ग आंसर का एक मार्क्स कट जाएगा, यानी कि इसमें जो नेगेटिव मार्किंग है वन बाई थ्री है इसमें। इसके बाद में हम बात करें इसकी फीस की बात करते हैं तो ये कोर्स वाइज इसमें tution fees दे रखी है, आप यहाँ देख सकते हैं इसमें। इसके अलावा हॉस्टल रेंट भी यहाँ दे रखा है, कॉशन मनी भी दे रखी है। इसके बाद में आप अगर हॉस्टल में रह रहे हैं तो आपको 700 पर मंथ मेस चार्जेस देना होगा। इसके बाद में इसमें आगे जो स्टाइफंड है वो भी आपको मिलता है, वो इसमें दे रखा है कोर्स वाइज कितना कितना मिलता है कोर्स कंप्लीट होने के बाद में इंटर्नशिप के टाइम पर। तो इस प्रकार से इसमें आगे इसी प्रोस्पेक्ट में किस प्रकार से आपने basic registration करना है, किस प्रकार से फाइनल registration करना है, उसके बारे में भी कंडीशन दे रखी है। आप इसका प्रोस्पेक्ट डाउनलोड करके आप इसमें पूरी जानकारी ले लें, उसके बाद अपना फॉर्म फिल कर दें। बाकी जानकारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।